जानवरों की टेल यानी कि पूंछ से बनी अजीब डिशेस जो लोग बड़े चाव से खाते हैं। नंबर 1, oxtail यानी सांड की पूंछ। ये खाना जमाइका और साउथ अफ्रीकन लोगों में काफी पॉपुलर है। इसमें नरम हड्डी और मांस की मात्रा ज्यादा होता है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे अक्सर सूप, स्टोज और ब्रेड जैसे खाने में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसे दुनिया भर के कई सारे रेसिपी में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसे बनाने से पहले इसमें मौजूद एक्स्ट्रा फैट को हटा दिया जाता है और फिर पूंछ को छोटे छोटे हिस्सों में काट लिया जाता है। oxtail को कई तरीकों से पकाया जा सकता है, जिसमें ब्रेजिंग, स्लो कुकिंग या प्रेशर कुकिंग शामिल है। इसे स्टू और पाई भी बनते हैं। इसमें बहुत ही ज्यादा मात्रा में कोलेजन मौजूद है जो कुकिंग के दौरान टूट जाता है, जिससे खाना बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, आयरन और भी पोषक तत्व मौजूद है। नंबर 2, पिग टेल यानी सुअर की पूंछ। इसे कैरिबियन और साउथ अफ्रीकन खाने में आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जापान में ये सबसे ज्यादा पॉपुलर है। सुअर की पूंछ में काफी ज्यादा मात्रा में फैट मौजूद है, लेकिन ये भी बहुत स्वादिष्ट है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले पूंछ को अच्छी तरह से साफ करके उसे उबालना होता है और इसे धीमी आंच पर कुक किया जाता है। सुअर की पूंछ का इस्तेमाल अक्सर सूप, स्टोज और भी कई खाने में किया जाता है। इसे ग्रिल या फ्राई भी किया जा सकता है, जिससे क्रिस्पी और फ्लेवरफुल बनता है। कैरिबियन खाने में सुअर की पूंछ चावल, बीन्स, नारियल के दूध और मसालों के साथ बनाया जाता है। इसमें प्रोटीन, विटामिन्स और मिनरल्स मौजूद है। इसके अलावा इसमें आयरन और जिंक मौजूद है, जो काफी फायदेमंद है। नंबर 3, एलिगेटर टेल यानी मगरमच्छ की पूंछ। चाइना, जापान, थाईलैंड के अलावा साउथर्न यूनाइटेड स्टेट में भी ये काफी पॉपुलर है। इसकी पूंछ को ग्रिल और फ्राई करके खाया जाता है। इसमें फैट की मात्रा कम और प्रोटीन ज्यादा होता है। चाइना, थाईलैंड और ऑस्ट्रेलिया में मगरमच्छ की खेती किया जाता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले पूंछ को अच्छी तरह से साफ करके छोटे टुकड़ों में काटा जाता है। इसका स्वाद थोड़ा मीठा होता है, जो कुछ हद तक चिकन या मछली की तरह है। मगरमच्छ की पूंछ में आयरन, जिंक और विटामिन B12 मौजूद है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद है। नंबर 4, सीप टेल यानी भेड़ की पूंछ। ज्यादातर मिडिल ईस्ट और अफ्रीकी देशों में इसे मसालों के साथ पकाकर खाया जाता है। लोगों की माने तो ये काफी स्वादिष्ट है और इसे अक्सर विशेष अवसरों पर परोसा जाता है। भेड़ की पूंछ से खाना बनाने के लिए उसे अच्छी तरह से साफ करके उबाला जाता है। इसके बाद इसे कई तरह की जड़ी बूटियों और मसालों के साथ मिक्स करके खाने के रूप में परोसा जाता है। इसके अलावा इसे स्टू और सूप भी बनता है। भेड़ की पूंछ में कैलोरी की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, आयरन और बी विटामिन के साथ कई पोषक तत्व भी मौजूद है। Number 5, kangaroo tail. आपको पता होगा कि कैंगारू ऑस्ट्रेलिया की राष्ट्रीय पशु है। यहाँ इसकी मांस भी खाया जाता है। कैंगारू के मांस के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया की साउथ वेल्स, क्वींसलैंड और विक्टोरिया में इसकी पूंछ से बने डिशेस लोग बड़े चाव से खाते हैं। कैंगारू टेल से खाना बनाने के लिए इसके घंटों तक धीरे धीरे कुक किया जाता है, क्योंकि इसमें बहुत ही मजबूत मांसपेशियां मौजूद है। इसके बाद स्वाद बढ़ाने के लिए कई प्रकार की मसालों का इस्तेमाल किया जाता है। कैंगारू टेल में प्रोटीन, आयरन और दूसरे पोषक तत्व मौजूद हैं और इसमें फैट और कैलोरी भी कम होती है। कुल मिलाकर कैंगारू टेल बहुत स्वादिष्ट खाना है। खाने के साथ साथ हर साल कैंगारू की मांस एक्सपोर्ट करके ऑस्ट्रेलिया लाखों डॉलर कमाते हैं।
नंबर 6, ईल टेल यानी कि ईल मछली की पूंछ। ज़्यादातर एशियन कंट्री जैसे चाइना, जापान और थाईलैंड में ईल मछली को बड़े चाव से खाया जाता है। इसे ग्रिल करके या फिर स्नैक और एपेटाइजर के रूप में परोसा जाता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले इसकी त्वचा और हड्डियों को हटाया जाता है और इस काम के लिए पेशेंस की जरूरत है। ईल टेल को आमतौर पर सोया सॉस, मिरिन और चीनी से बनी मीठी और नमकीन चटनी के साथ ग्रिल या फिर बॉयल किया जाता है। इसके बाद इसे सुशी या चावल के साथ परोसा जाता है। इसकी पूंछ में प्रोटीन, ओमेगा 3 फैटी एसिड और भी कई पोषक तत्व मौजूद हैं और फैट और कैलोरी की मात्रा काफी कम है। इसके लिए हर साल लाखों ईल मछलियों की शिकार की जाती है और यही वजह है कि आज बहुत सारी ईल प्रजाति लुप्त होने की कगार पर है। लोगों की माने तो ये खाना बहुत ही स्वादिष्ट होता है और इसका कीमत भी काफी ज्यादा है। नंबर 7, काउ टेल यानी कि गाय की पूंछ। सांड की पूंछ की तरह इसे भी खाने में इस्तेमाल किया जाता है। ये डिश नाइजीरिया और अफ्रीकन लोगों में काफी पॉपुलर है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। काउ टेल का इस्तेमाल अक्सर सूप, स्टोज और ब्रेस्ट में किया जाता है। गाय की पूंछ बनाने के लिए पहले एक्स्ट्रा फैट को हटा दिया जाता है। सांड की पूंछ को जिस तरीके से बनाया जाता है, गाय की पूंछ को भी उसी तरीके से बनाया जाता है। इसे भी कई तरीकों से पकाया जा सकता है, जिसमें ब्रेजिंग, स्लो कुकिंग और प्रेशर कुकिंग शामिल है। इसे स्टू और पाई जैसे स्वादिष्ट खाना भी बनते हैं। Number 8, cod tail. Cod एक प्रकार की मछली है जिसकी पूंछ से बने डिश को एक बेहतरीन सी फूड माना जाता है। यूरोपियन देशों में इसकी मांग काफी ज्यादा है। इसे कई तरह की अलग अलग डिशेस बनाया जाता है। कॉड टेल को ग्रिलिंग, बेकिंग, पैन फ्राइंग ऐसे कई तरीकों से बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। इसे कई तरह की सॉस के साथ परोसा जाता है। कॉड टेल में प्रोटीन, ओमेगा 3 फैटी एसिड और भी कई पोषक तत्व मौजूद हैं और कैलोरी और फैट की मात्रा थोड़ा कम है और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए काफी लाभदायक है। सी फूड लवर्स के लिए ये एक बेहतरीन भोजन है। Number 9, chicken tail. Chicken तो हम सब लोग खाते हैं, लेकिन क्या आपने चिकन की पूंछ के बारे में सुना है? चिकन की पूंछ से बने डिश फिलीपींस में काफी पॉपुलर है। यहाँ इसे अक्सर ग्रिल करके या फिर फ्राई करके खाया जाता है। फिलीपींस के अलावा दक्षिण पूर्व एशिया में इसे कई सारे डिशेस बनते हैं। चिकन टेल को कई तरह से बनाया जाता है, जिसमें ग्रिलिंग, फ्राइंग या फिर बेकिंग शामिल है। चिकन टेल का इस्तेमाल आमतौर पर सूप और शोरबा बनाने के लिए किया जाता है, क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। चिकन टेल में प्रोटीन और अन्य पोषक तत्व भी मौजूद है, लेकिन इसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज्यादा है, इसलिए इसे खाते वक्त ध्यान रखना चाहिए। Number 10, lobster tail. Lobster एक ऐसा सी फूड है जो पूरी दुनिया में बेहद पॉपुलर है। इसके साथ ही इसकी कीमत भी काफी ज्यादा है और ये इस लिस्ट की सबसे महंगी खाना है। नॉर्थ अमेरिका में इसे सबसे ज्यादा खाया जाता है। लॉबस्टर टेल को कई तरह से तैयार किया जा सकता है, जिसमें ग्रिलिंग, ब्रॉयलिंग और बेकिंग शामिल है। इसका स्वाद मीठा और सॉफ्ट है। इसे मक्खन, नींबू और दूसरे सी फूड के साथ खाया जाता है। लॉबस्टर टेल का इस्तेमाल लॉबस्टर रोल, सलाद और भी कई डिशेस बनाने के लिए किया जा सकता है। लॉबस्टर टेल में प्रोटीन के साथ साथ दूसरे पोषक तत्व भी मौजूद हैं। इसमें फैट और कैलोरी की मात्रा कम है। हालांकि यह ध्यान रखना चाहिए कि लॉबस्टर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज्यादा है, इसलिए अधिक मात्रा में इसकी सेवन नहीं करना चाहिए।
तो दोस्तों कैसे लगे हमारे वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। इनमें से कौन सा खाना आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी आसानी से देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर देना। ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन और facts और इंटरेस्टिंग वीडियोस के बारे में जानने के लिए subscribe channel and press the bell icon for future notifications. Good bye.